अवाज का रुखापन यानि कि अगर गले में आपकी अवाज जो है वो सुरीली नहीं निकल रही है तो उसके लिए आपने क्या करना है इक्वल कॉंटिटीज लेना है पिसी हुई मुलठी को और काली मिर्ज पाउडर को इन दोनों को ये एक पेस्ट बना लीजिए और उसके साथ थोड़ आसा देसेगी अड़ करके आप इसको रेगुलरली ले सकते हैं इससे जो आवाज है उसका सुरीलापन बन जाता है लेकिन अगर आवाज बिलकुली बैठ गई है जैसे कि गले में खराश के कारण तो उसके लिए आपने क्या करना है कि पिसी हुई काली मिर्ज थोड़ी सी ले लीजिए लगबग आदा चमच और उसको मिल्क में बॉयल करके लेना है या सिंपली लेकर और उपर से वाम मिल्क पीना इससे आवाज कितनी भी बैठी हो फिर भी आपके आवाज की जो सुरीला पन है या जो आवाज निकल नहीं रही है उसमें आपको ज़रूर फरक महसूस होगा अगर आपकी गले में खराश बहुत जादा रहती है तो वाम वाटर में थोड़ा सा काली मिर्ज पाउडर या थ कर वार फ टूल – लुटियक ऑचा में खराश बहुत जाजााद बहुत बहुत प्रह जो आवाज़ benefici देंी जावाज हो जो ख़ब होगक़ फुटिए के ख़ूब, आवाज हैं प्रह favorable, वारो आखवाज हैं अ